हेलो दोस्तों, मैं विनय कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं स्कॉलर्स निर्वाणा में। दोस्तों आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं Gk daily dose का सेट नंबर सेवन और आज इस सेट में हम कवर करने वाले हैं 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को और डेली सुबह छः बजे ये वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिल जाती है और इस वीडियो में हम आपको डेली 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कराते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन होते हैं। साथ ही साथ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपके सभी विषयों से संबंधित होते हैं और एक आपके लिए क्विक रिव्यू का काम करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को और देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों है यहाँ पर हमारा, लोहे पर जंग लगना किसका उदाहरण है? तो देखिए लोहे पे जंग लगना किसका उदाहरण होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑक्सीकरण का। ऑक्सीकरण के कारण लोहे पे जंग लगती है। आपने देखा होगा जब भी क्या होता है, लोहा जो होता है उस पर नमी और जो धूल होती है उसके कारण आकर बैठ जाते हैं, तो उस लोहे पर क्या होता है, ऑक्सीकरण की क्रिया के द्वारा होता है, उस पर जंग लगना प्रारंभ हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो देखिए प्रधानमंत्री के द्वारा मंत्रिमंडल के बैठक की अध्यक्षता की जाती है और प्रधानमंत्री जो क्या कहते हैं मंत्रिमंडल होता है उसका नेता होता है, इसको भी याद रखिए, और बहुमत दल का नेता भी इसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, एंजियोस्पर्म के किस कुल से गन्ना संबंध है? तो देखिए एंजियोस्पर्म की बात कर रहा है और यहाँ से हम बात करते हैं, इसका जो आंसर है यह है आपका ग्रेमिनेसी, ग्रेमिनेसी कुल। तो गन्ना जो होता है वो ग्रेमिनेसी कुल का होता है। और मैं आपको एंजियोस्पर्म के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा। एंजियोस्पर्म ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जिसमें एक हम कह सकते हैं लकड़ी नहीं होती है, ठीक है, नॉर्मली पौधे होते हैं और पौधे बिल्कुल मतलब होते हैं। और ऐसे एंजियोस्पर्म ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जिसमें फूल आते हैं, नॉर्मली इनको फूल वाले पौधे कहा जाता है। एंजियोस्पर्म को क्या कहते हैं, फूल वाले पौधे। और ये जो एंजियोस्पर्म होते हैं ये मौसम परिवर्तन सभी घटनाओं को पालन करते हैं, तो मौसम संबंधी सभी घटनाओं का ये क्या करते हैं, पालन करते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर फोर है, ऋग्वेद में दीर्घकालीन या आजीवन अविवाहित कन्या को क्या कहा गया है? तो देखिए जो भी कन्या अविवाहित रहती थी इसको बोलते थे अमाजू। क्या कहते थे, अमाजू। ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
क्वेश्चन नंबर पाँच है, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम और एम्स्टर्डम नीदरलैंड में पड़ता है, ठीक है, याद रखिएगा नीदरलैंड में एम्स्टर्डम है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साथ ही साथ इसकी स्थापना 1971 में की गई थी, ग्रीन पीस की स्थापना 1971 में की गई थी कनाडा में, और कनाडा याद रखिए कनाडा में इसकी स्थापना की गई थी। साथ ही साथ ग्रीन पीस की स्थापना करने का जो मिशन था वो ये था पर्यावरणवाद, मतलब पर्यावरण में शांति स्थापित करना और पर्यावरण की रक्षा करना। क्वेश्चन नंबर छः है, तिब्बत विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो तिब्बत है, ठीक है, मेरा आंसर पहले निकल गया मेरे मुझसे, ठीक है, तिब्बत इसका आंसर है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तिब्बत। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Shane Warne century my top hundred test cricketers किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये शेन वॉर्न के द्वारा लिखी गई है, जैसे कि यहाँ से नाम से ही क्लियर हो गया, शेन वॉर्न के द्वारा लिखी गई है। और सबसे बड़ी खासियत इसकी है कि शेन वॉर्न कहाँ के थे? तो शेन वॉर्न ऑस्ट्रेलिया के क्या हैं, एक बेहतरीन क्रिकेटर रह चुके हैं ये। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत में पहली कृषि जनगणना किस वित्तीय वर्ष में हुई थी? तो ये किस वित्तीय वर्ष में हुई थी? तो ये हुई थी 1970 से 1971 के समय में। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में दस्यु शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? तो ये किया गया है अनार्यों के लिए। किसके लिए? अनार्यों के लिए प्रयुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर दस है, अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल उपग्रह संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ नवासी में, याद रखिए उन्नीस सौ सॉरी उन्यासी, उन्नीस सौ उन्यासी में इसकी स्थापना की गई थी और बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चन, इसका पहले हम रिवीजन कर लेते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन था, लोहे पे जंग लगना किसका उदाहरण है? तो ऑक्सीकरण का। सेकंड क्वेश्चन था, मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री करता है। एंजियोस्पर्म किस कुल के गन्ने का संबंध है? तो देखिए ग्रामिनेसी कुल का है ये। ऋग्वेद में दीर्घकालीन या आजीवन अविवाहित रहने वाली कन्या को क्या कहते थे? अमाजू कहते थे। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये एम्स्टर्डम में है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो ये आपका देखिए तिब्बत का पठार है। Shane Warne century my top hundred test cricketer किसकी पुस्तक है? तो ये शेन वॉर्न के, शेन वॉर्न ऑस्ट्रेलिया के थे। भारत में पहली कृषि जनगणना किस वित्तीय वर्ष में हुई? तो 1970 से 71 के समय में हुई। ऋग्वेद में दस्यु शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? तो ये अनार्यों के लिए प्रयुक्त किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय मोबाइल उपग्रह संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई है? तो उन्नीस सौ नवासी के समय में, सॉरी उन्यासी के समय में की गई है। आगे के दस क्वेश्चंस कंप्लीट करते हैं जल्दी से, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, एक आदमी पाँच किलो का एक सूटकेस पकड़े है तो उसके द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? तो देखिए इस कंडीशन में क्या होता है, व्यक्ति क्या करता है, शून्य कार्य करेगा। मतलब याद रखिए कि जब भी जो भर, जो बल होता है वो कहाँ होता है, 90 डिग्री के एंगल पे होता है, कुछ इस तरीके से। जैसे कोई व्यक्ति सीधी दिशा में चल रहा है, स्ट्रेट चल रहा है क्षैतिज दिशा में, और उस पर क्या जो बल होगा वो 90 डिग्री के कोण पर लगता है। तो उस वक्त बल की गति का बल जो होता है, सॉरी एक मिनट, कार्य जो होता है वो बिल्कुल शून्य माना जाता है। और इसको हम किस फॉर्मूले से निकालते थे, W is equals to F D cos theta. तो इसे याद रखिएगा, W is equals to F D cos theta से निकालते थे। अगला क्वेश्चन है, यदि राष्ट्रपति चाहता है कि किसी बात पर मंत्रिपरिषद विचार करे तो इसकी सूचना वो किसे देता है? तो इसकी सूचना वो प्रधानमंत्री को देगा। किसे देगा? प्रधानमंत्री को सूचना देगा। अगला क्वेश्चन है, किसी गैस का अणुभार उसके वाष्प घनत्व का कितना होता है? तो देखिए दुगना होता है, ये कितना होता है, दुगना। अगला क्वेश्चन है, गोपथ ब्राह्मण किस वेद से संबंधित है? तो यह है आपका अथर्ववेद से। गोपथ ब्राह्मण अथर्ववेद से संबंधित है। पंद्रहवा क्वेश्चन है, मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, कोटोपैक्सी पर्वत किस देश में स्थित है? तो ये आपका है इक्वेडोर, ठीक है, इक्वेडोर में कोटोपैक्सी पर्वत है। अगला क्वेश्चन है, एक कोशिकीय जीवों का अध्ययन सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? तो एक कोशिकीय जीवों का अध्ययन ल्यूवेन हॉक के द्वारा किया गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ल्यूवेन हॉक। क्वेश्चन नंबर 18 है, केवल किसके प्रयोग के लिए भुगतान को आर्थिक लगान कहते हैं? तो ये कहते हैं भूमि के प्रयोग के लिए। इसका आंसर हो जाएगा भूमि के प्रयोग के लिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, इल्तुतमिश के राज दरबार में किस इतिहासकार को संरक्षण मिला था? तो इनका नाम है मिनहाज उल सिराज, ठीक है, तो ये नाम है मिनहाज उल सिराज। क्वेश्चन नंबर बीस है, मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये आपका देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पंद्रहवा भी यही था, मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में इसकी स्थापना की गई और ये जो मुख्यालय है ये आपका जिनेवा में है। कहाँ पर है? जिनेवा, और जिनेवा पड़ता है आपका स्विट्ज़रलैंड में। तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये था हमारे दस क्वेश्चन नेक्स्ट वाले, और इसका रिवीजन कर लेते हैं एक बार। सबसे पहला क्वेश्चन था कि एक आदमी पाँच किलो का एक सूटकेस पकड़े है तो उसके द्वारा किया गया कार्य शून्य होगा। दूसरा क्वेश्चन था, यदि राष्ट्रपति चाहता है कि किस बात पर मंत्रिपरिषद विचार करे तो इसकी सूचना किसे देगा? तो इसकी सूचना वो किसको देगा? प्रधानमंत्री को देगा। क्वेश्चन नंबर तेरह था, किसी गैस का अणुभार उसके वाष्प घनत्व का कितना होता है? तो दुगना होता है ये। क्वेश्चन नंबर चौदह है, गोपथ ब्राह्मण किस वेद से संबंधित होता है? अथर्व वेद से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई।
कोटोपैक्सी पर्वत किस देश में स्थित है? इक्वेडोर में स्थित है। एक कोशिकीय जीवों का अध्ययन सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया? तो ल्यूवेन हॉक के द्वारा किया गया है। केवल किसके प्रयोग के लिए भुगतान को आर्थिक लगान कहते हैं? तो भूमि। क्वेश्चन नंबर 19 है, इल्तुतमिश के राज दरबार में किस इतिहासकार को संरक्षण मिला था? तो मिनहाज उल सिराज को यह संरक्षण प्राप्त था। अगला क्वेश्चन है, मानकीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। दोस्तों ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस, जो कि 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आज आपको वीडियो में कंप्लीट कराए हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप, आप सब्जेक्ट में कौन सा चैप्टर पढ़ना चाहते हैं। साथ ही साथ आप वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है। लाइक करने से अच्छा लगता है, ठीक है, लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है, लाइक कीजिए। और जो भी लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो आज इतने रहने देते हैं, कल मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।